बाइलिंगुअल Study में आपका मोस्ट welcome है। जी हाँ दोस्तों, क्लास ट्वेल्थ के बच्चे का जो Sent-Up Exam चल रहा है उसके म्यूजिक का आंसर की लेकर, यानी संगीत का आंसर की लेकर के मैं एक बार फिर उपस्थित हूँ। अगर आपने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जा कर के देख लें, या प्ले लिस्ट से भी आप म्यूजिक का बहुत सारा वीडियो सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव का देख सकते हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए तो व्हाट्सएप पे जो नंबर दिख रहा है उस नंबर पे आप संपर्क करके नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, एकदम काफ़ी किफ़ायती कीमत पर। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। पहले क्वेश्चन में क्या कह रहा है यहाँ पर, पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिख रहा है जो स्क्रीन में, उसमें लिखा हुआ है कि राग यमन किस थाट के अंतर्गत आता है। तो ये किसी बच्चे का क्वेश्चन है, बहुत सारा क्वेश्चन का आंसर इसमें सही है, बहुत सारा गलत है। तो मैं आपको सभी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सही बताऊंगा। ये क्वेश्चन बहुत वी वी आई है, ये बहुत सारा क्वेश्चन जो आपको बोर्ड एग्जाम में भी लड़ सकता है। यहाँ तक कि अगर आप स्टेट म्यूजिक का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो उसके लिए भी ये काफ़ी बेनिफिशियल होगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं, राग यमन किस थाट के अंतर्गत आता है। राग और थाट पर आपका कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि राग और थाट से बहुत सारा क्वेश्चन है, जैसा कि आप देखेंगे वीडियो में आगे चल करके। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो पहले क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कल्याण थाट, यानी ऑप्शन जो है बी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या आ रहा है। कह रहा है कि राग देश का गायन समय क्या है। गायन समय यानी किस समय इसको गाया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका रात्रि का द्वितीय पहर या दूसरा पहर या एक संध्याकालीन राग है। आगे देखते हैं तीसरे नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि पंडित कृष्ण राव शंकर किस साल जन्म हुआ, माने पंडित राव कृष्ण राव शंकर का जन्म किस साल हुआ। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिया हुआ इसके अनुसार आपका होगा अठारह सौ चौरानवे। अगर आप ऐसे देखेंगे तो अठारह सौ तिरानवे है उनका जन्म, तिरानवे दिखाया जाता और उन्नीस सौ तिरासी में उनका डेथ हुआ, यानी डेट जो है वो उन्नीस सौ तिरासी है और जन्म अठारह सौ तिरानवे, लेकिन यहाँ इसके निकट जो है चौरानवे, इसलिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आपका बी आंसर हो जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं क्या कह रहा है कि दादरा ताल में किस मात्रा पर खाली होता है। तो दादरा ताल में किस मात्रा पर खाली होता है, तो आपको पता ही होगा कि दादरा ताल में जो है दारुक दादरा छः मात्रा का ताल है और इसमें दो विभाग का प्रयोग किया जाता है। तो इसके किस विभाग पर जो है खाली है, तो ये सही आंसर हो जाएगा चार का आपका बी, यानी ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं उस्ताद लियाकत खां कौन सा वाद्य बजाते थे, यानी वाद्य यंत्र बजाते थे लियाकत खां, तो ये सितार बजाते थे, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं झपताल में कितने विभाग होते हैं। तो झपताल में आपने पढ़ा होगा, झपताल में दस मात्रा और चार विभाग होता है, दो तीन दो तीन का चार विभाग होता है। तो यहाँ विभाग पूछा है तो क्या हो जाएगा आंसर, सी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं सात नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, रूपक ताल में कितनी मात्रा होती है। तो दारुक मैंने बताया था, दादरा में छः, रूपक में सात और कहरवा में आठ। तो यहाँ रूपक पूछ रहा था, क्या हो जाएगा सही आंसर आपका सी नंबर यानी सात मात्रा। अगला देखते हैं क्वेश्चन, राग भैरवी का वादी स्वर क्या है? तो राग, इसलिए मैंने कहा कि राग पर कंट्रोल होना आपका बहुत जरूरी है। वादी, संवादी, वर्जित, गायन समय, थाट, बहुत सारा क्वेश्चन यहाँ से होता है। तो मेरा जो पीडीएफ बना है उसमें से आपको जो सभी वीवीआई राग हैं बारह पंद्रह, सभी राग का पीडीएफ उपलब्ध कराया जाता है। तो इसलिए अगर आप पढ़ना चाहते हैं, अच्छा करना चाहते हैं तो एग्जाम में, तो एक बार ज़रूर पीडीएफ को ख़रीदें। बहुत ही कम दाम में दिया जाता है। स्क्रीन में जो नंबर दिख रहा है उस पर आप ले सकते हैं, पीडीएफ आपको व्हाट्सअप कर दिया जाएगा। तो अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि आठ नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि राग भैरव का वादी स्वर क्या है? तो इसका जो है वादी स्वर जो होता है म होता है। यहाँ पर म यानी मध्यम नहीं है। तो ये क्वेश्चन जो है मेरे अकॉर्डिंग गलत है, आप कहीं भी सर्च मार सकते हैं। इसका वादी स्वर म है, संवादी स्वर सा है। वादी स्वर यानी जो सबसे प्रमुख स्वर होता है किसी भी राग का, जिसको मैं कप्तान नाम देता हूँ, संवादी स्वर जिसको उपकप्तान, तो इसका म मध्यम है। तो ये क्वेश्चन जो है मेरे अकॉर्डिंग इसका ऑप्शन जो है गलत है। अगला देखते हैं किस राग में दोनों मध्यम लगते हैं। दोनों मध्यम यानी जो मध्यम होता है एक म तीव्र होता है, मध्यम मतलब म, म तीव्र और म जो है शुद्ध है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका राग बिहाग में दोनों मध्यम लगते हैं, राग बिहाग में। तो ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शास्त्रीय संगीत के साथ कौन सा वाद्य बजाया जाता है? तो शास्त्रीय संगीत के साथ ज़्यादातर वीणा बजाया जाता है, लेकिन इसके अलावा अगर बजाया जाता है तो वो तबला बजाया जाता है, यानी ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है ग्यारह नंबर में, संगीत परिजात के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है, तो ये क्वेश्चन को आप लोग रट लीजिए, याद कर लीजिए। संगीत परिजात के लेखक जो हैं ये अहोबल हैं, ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन में देखते हैं क्या कह रहा है कि तिलवाड़ा ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो तिलवाड़ा ताल जो है या तीन ताल तिलवाड़ा ताल दोनों में जो है सोलह सोलह मात्राएं होती है, ये याद रखिएगा। तीन ताल में भी सोलह मात्रा, तिलवाड़ा ताल में भी सोलह मात्रा, जबकि एक ताल में बारह मात्रा होता है, झपताल में दस मात्रा और कहरवा ताल में आठ मात्रा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, राग भीम पलासी का संवादी स्वर क्या है? वादी संवादी, यहाँ संवादी पूछ रहा है, तो भीम पलासी का जो संवादी स्वर होता है वो सा होता है, यानी सडज होता है। और इसका अगर वादी स्वर पूछता तो वादी स्वर क्या होता है, इसका मो होता है वादी स्वर, ये याद रखिएगा। लेकिन ये आंसर हो जाएगा डी। चौदह नंबर क्वेश्चन में देखते हैं, औड़ब संपूर्ण जाति में कितने स्वर लगते हैं? जाति तीन प्रकार का होता है, औड़ब, साड़ब, संपूर्ण। औड़ब में पाँच, साड़ब में छः, संपूर्ण में सात। यहाँ देखिए औड़ब है यानी पाँच और संपूर्ण है सात, तो पाँच सात देखिए किसमें, ऑप्शन सी में, तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। मुख्य जाति तीन है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। राग केदार का थाट क्या है, यहाँ पर पूछ रहा है राग केदार किस थाट का है, तो पंद्रह का सही आंसर होगा राग केदार जो है ये कल्याण थाट का है, ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल सही है।
सभी राग जो है वो किसी न किसी थाट से उत्पन्न होता है। संगीत बाल प्रकाश के लेखक कौन है? तो ये क्वेश्चन भी जो है यहाँ पर इसका आंसर जो है ऑप्शन गलत है। संगीत जो है बाल प्रकाश ये तीन खंड में और तीनों खंडों को लिखने वाले कौन है? विष्णु दिगंबर पलुस्कर। तो विष्णु दिगंबर पलुस्कर यहाँ आंसर में नहीं, आप लिख लीजिएगा विष्णु दिगंबर पलुस्कर का नाम, ठीक है। ये याद रखिएगा कि तीनों जो है ये संगीत बाल प्रकाश इसका तीन खंड है, तीनों खंड को लिखने वाले कौन है? पलुस्कर। तो ये क्वेश्चन भी मेरे अकॉर्डिंग इसका ऑप्शन जो है गलत है। जाति के कितने प्रकार हैं? तो जाति के मुख्य प्रकार पूछा है तो जाति के मुख्य प्रकार तीन है, आड़व, साड़व, संपूर्ण, पाँच छः सात याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शास्त्रीय गायन का आधार वाद्य क्या है? तो यहाँ पर भी आधार वाद्य पूछा गया तो यहाँ पर भी आंसर होना चाहिए वीणा, लेकिन वीणा अगर नहीं है तो हम लोग किसके साथ जाएंगे? सितार के साथ जाएंगे। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, राग बिहाग का संवादी स्वर क्या है? यहाँ पर राग बिहाग का फिर आ गया संवादी स्वर, तो राग बिहाग का जो संवादी स्वर यानी उप कप्तान जो है ये आपका निषाद होता है, ना नी निषाद होता है, और इसका जो है वादी स्वर होता है गौ गंधार होता है, याद रखिएगा वादी स्वर गौ गंधार है, इसे भी याद कर लीजिए आप लोग। राग केदार का गायन समय क्या है? देखिए राग से बहुत सारा क्वेश्चन होता है, इसलिए राग पे कंट्रोल होना आप लोगों का ये बहुत ज़रूरी है। राग पे कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। तो राग का वीडियो को एक बार पीडीएफ को लेकर के एक बार आप लोग ज़रूर देख लें। उसके बाद अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं सभी राग का बारी बार से वीडियो डालूं, खास करके इस तरह का कि कौन वादी संवादी है, वर्जित स्वर क्या है, उसका आ, गायन समय क्या है, कौन से थाट का है और उसका आरोह क्या है, अवरोह क्या है, तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं सारे रागों का बारी बारी से वीडियो डाल दूंगा। तो बीस का सही आंसर हो जाएगा आपका डी, रात्रि का प्रथम प्रहर जो है यह राग केदार का गायन समय है। अगर आपने पीडीएफ लिया होगा तो आपने जरूर देखा होगा इसमें है। निम्नलिखित में से किस राग में दोनों निषाद लगते हैं? दोनों निषाद का मतलब क्या है? नी शुद्ध है, निषाद शुद्ध है और निषाद कोमल। जैसे आपने पढ़ा होगा कि संगीत में दो तरह के स्वर होते हैं, दो तरह के, एक होते हैं शुद्ध स्वर राग सारे गमा प ध निषाद, और पांच होते हैं विकृत स्वर यानी सात पाँच बारह, कुल स्वर बारह होते हैं। पाँच में से चार स्वर जो है विकृत में से कोमल होते हैं और एक तीव्र स्वर होते हैं। तो यहाँ कह रहा है कि निषाद जो है दोनों निषाद किस में लगता है, तो सही आंसर हो जाएगा आपका सी, राग देश में। इसके अलावा आप याद रखिएगा खमाज जो है, राग खमाज में भी दोनों नी का प्रयोग किया जाता है, तो इसको भी याद रखिएगा, खमाज और देश में क्या होता है कि दोनों निषाद का प्रयोग किया जाता है। अगले क्वेश्चन में देखते हैं उस्ताद अब्दुल करीम खां किस घराने से आते हैं। जो नोट्स है उसमें जितने भी संगीतज्ञ हैं, फेमस संगीतज्ञ, उनका जीवनी भी दिया हुआ है। तो आप देखेंगे क से करीम मैंने बताया है, क से करीम, क से किराना घराना, तो ऑप्शन डी जो है इसका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, भोपाली किस जाति का राग है। देखिए फिर जाति पूछ लिया यहाँ पर, तो उसमें जाति भी होता है। तो भोपाली किस जाति का राग है आपका? औड़व जाति का, यानी इसमें क्या होता है कि पांच स्वर लगते हैं, इसलिए ये औड़व जाति का राग है। कहरवा ताल में कितनी मात्राएं होती है? दारुक में मैंने बताया था कि क से कहरवा होता है, दारुक में और कहरवा में कितना मात्रा होता है? आठ मात्रा होता है और दो विभाग होता है। अगला देखते हैं क्रमिक पुस्तक पुस्तक मल्लिका के लेखक कौन है? क्रमिक पुस्तक मल्लिका के लेखक कौन है? तो पंडित भातखंडे जी जो हैं इसके बहुत बड़े संगीत प्रचारक भी रहे हैं ये, तो ऑप्शन ए जो है अब बिल्कुल सही है। छब्बीस में देखते हैं निम्न में से किस ताल में दस मात्राएं होती है? तो झपताल में दस मात्राएं होती है, आप लोग को पता होगा। एक ताल में बारह मात्रा, रूपक में जो है सात मात्रा, चौताल जो है इसमें चार ताल, चौताल इसमें सोलह मात्रा होता है। अगला देखते हैं क्या कह रहा है, सबसे अधिक मात्राएं किस ताल में? तो यहाँ पर जो दिया गया है तो सबसे अधिक मात्रा, तो देखिए झपताल में दस मात्रा, एक ताल में बारह मात्रा, दादरा में छः मात्रा, तीन ताल में सोलह मात्रा। तो आंसर क्या हो जाएगा? तीन ताल। यहाँ पर ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल सही है। किस ताल में चौदह मात्राएं होती हैं? तो चौदह मात्राएं यहाँ पर किस ताल में? तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? तो ये हो जाएगा धमार ताल में, क्योंकि तीन ताल में सोलह मात्रा, तिलवाड़ा ताल में सोलह मात्रा, चौताल में भी जो है सोलह मात्रा होता है। तो ये आपका बन बच गया क्या? धमार ताल। यहाँ चौदह मात्रा की ताल का पूछ रहा है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। उनतीस नंबर में देखते हैं किस ताल में दो दो मात्राओं के छः विभाग होते हैं। इसका भी ऑप्शन गलत है। तीन ताल में जो है सोलह मात्रा चार विभाग होता है, चार ताल में भी सोलह मात्रा चार विभाग, झपताल में दस मात्रा चार विभाग होता है और रूपक ताल में जो है आपका सात मात्रा तीन विभाग होता है। यहाँ पूछा है कि दो दो के छः मात्रा, तो ये ऐसा होता है आपका एक ताल में। कौन ताल में होता है? एक ताल में बारह मात्रा छः विभाग होता है। तो याद रखिएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक ताल। ठीक है, तो बहुत सारा इसमें पाँच छः क्वेश्चन जो है इस तरह जिसका ऑप्शन सही नहीं है, तो आप लोग इसका चेक भी कर सकते हैं और कमेंट करके बता भी सकते हैं। राग की कितनी जातियाँ होती है? तो यह राग की जो है मुख्य जातियाँ तीन होती है, लेकिन यहाँ उपजातियाँ पूछ रहा था। तीन जातियों से मिल करके नौ जातियाँ होती है। अगर आपने पढ़ा होगा, नोट्स में है भी औड़व संपूर्ण, है ना, इस तरह से औड़व संपूर्ण यानी दो आरोह और अवरोह को मिला करके नौ जातियाँ हो जाती हैं। किसी का औड़व औड़व है, किसी का औड़व संपूर्ण है, किसी का औड़व साड़व है, इस तरह से साड़व साड़व आपने पढ़ा होगा, संपूर्ण संपूर्ण पढ़ा होगा। आगे इस तरह का क्वेश्चन दिया भी है भी है। राग खमाज के आरोह में कौन सा स्वर नहीं लगता, यानी वर्जित स्वर, जो स्वर नहीं लगता उस स्वर को क्या कहते हैं? वर्जित स्वर। तो यहाँ पूछ रहा है कि कौन सा स्वर नहीं लगता है, तो इसका आंसर हो जाएगा रे स्वर जो है इसमें वर्जित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देश किस थाट का राग है, यानी राग देश जो है किस थाट का राग है ये पूछ रहा है। तो राग देश जो है ये खमास थाट का राग है। ऑप्शन सी जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। राग राग भीम पलासी किस जाति का राग है? अब देखिए आ गया ना ये औड़व संपूर्ण, औड़व साड़व, औड़व औड़व संपूर्ण संपूर्ण, तो ये याद रखिएगा यहाँ पर तैंतीस नंबर का आंसर सही हो जाएगा औड़व संपूर्ण, यानी इसके आरोह में पाँच मात्रा और अवरोह में जो है सात मात्रा, इसलिए इसका जो जाति हो जाएगा ये औड़व संपूर्ण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नाट्य शास्त्र के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है, रिपीटेड क्वेश्चन है। तो ये भरत मुनि है जो है नाट्य शास्त्र के लेखक। पैंतीस नंबर क्वेश्चन में देखते हैं क्या कह रहा है, विकृत स्वर कितने हैं? तो मैंने बताया था कि शुद्ध स्वर सात हैं और विकृत स्वर पाँच हैं। विकृत स्वर के दो प्रकार होते हैं, कोमल और तीव्र। कोमल चार हैं और तीव्र एक है, वह क्या होता है? तो म होता है। मध्यम जो है वही तीव्र होता है। अरे गधनी जो होता है ये आपका कोमल होता है। तो छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है कि तीन ताल एवं झपताल में कितनी मात्राओं का अंतर है? तो मैंने बताया था कि तीन ताल में सोलह मात्राएं होती है और झपताल में दस मात्राएं होती है। तो सोलह में से दस घटाइए तो कितना अंतर होगा? छः मात्रा का, यानी ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही है। चार ताल में किस प्रकार की गायकी होती है? तो ध्रुपद को चौताल में गाया जाता है या चार ताल में गाया जाता है। ऑप्शन बी जो है आपका ये बिल्कुल सही है। वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इस तरह का सब्जेक्टिव वीडियो चाहिए राग का या नहीं चाहिए। तो अगर आप चाहिए तो मैं इस तरह का वीडियो बना के ज़रूर डालूंगा। तबला किस श्रेणी का वाद्य यंत्र है? देखिए वाद्य यंत्र भी चार प्रकार होता है, जिसमें तार लगा होता है उसको तत्वाद्य यंत्र करते हैं, जैसे वीणा, ठीक है। जो फूक का वाद्य यंत्र होता है उसको सुशिर वाद्य यंत्र, जैसे बांसुरी हो गया। और घन का जैसे जो मेटल का बना हुआ होता है, लोहा का बना हुआ होता है, झुंझुना वगैरह कह सकते हैं। और अवनद्ध जिसमें चमड़ा लगा होता है एक तरह से, वो अवनद्ध है, जिसमें चोट पहुंचा के आवाज़ निकाली जाती है, मेटल नहीं होना चाहिए। तो ये तबला जो है ये अवनद्ध है। खमाज तबला ये जो है ये सब आपका तबला जो है इसमें। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कह रहा है कि कौन सा राग संपूर्ण जाति का नहीं है, संपूर्ण जाति का राग नहीं है। तो यहाँ उनतालीस का सही आंसर क्या हो जाएगा आपका बी जो है, भोपाली जो है औड़व जाति का राग है, जबकि राग यमन, भैरव और भैरवी जो है ये सब संपूर्ण जाति का राग है। तो आंसर क्या हो जाएगा बी नहीं पूछ रहा है इसलिए बी हो जाएगा। याद रखिएगा यमन, भैरव और भैरवी जो है ये संपूर्ण जाति का राग है। राग भीमपलासी का थाट क्या है, थाट पूछ रहा है यहाँ पर। तो भीमपलासी का जो थाट होता है वो हो जाता है आपका काफ़ी थाट होता है। भीमपलासी का क्या थाट है, काफ़ी थाट। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही। किस राग में सिर्फ शुद्ध स्वर लगते हैं? देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन दिया हुआ इसमें से कोई भी ऐसा राग नहीं है जिसमें सिर्फ शुद्ध स्वर लगते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा शुद्ध स्वर अगर किसी में लगता है तो राग यमन में। लेकिन यमन में भी जो है आपका एक जो है मध्यम तीव्र का प्रयोग किया जाता है, यानी एक जो है आपका विकृत स्वर का प्रयोग किया जाता था। लेकिन मैं आंसर ए के साथ जाऊंगा, आप लोग कमेंट करके इसका जरूर बताएं। पखावज कौन सा वाद्य माना जाता है? पखावज जो है ये पखावज तबला एक ही कैटेगरी का आता है, तो इसलिए ये भी क्या हो जाएगा अवनद्ध वाद्य यंत्र। मैंने बताया तार वाला तत्, घन जो है जो मेटल का होता है, सुशिर जिसको फूंक के बजाया जाता है, जैसे शहनाई, जैसे बांसुरी, सुशिर वाद्य यंत्र। निम्न में से कौन से वाद्य के कलाकार हैं? तो ये आपको पता ही होगा कि पंडित रविशंकर जो हैं ये क्या बजाते थे, तो पंडित रविशंकर जो हैं ये सितार बजाते थे। ये आपके वाद्य के कलाकार हुए, यानी किसी वाद्य को बजाने वाले। वाद्य संगीत में विलंबित को क्या कहते हैं? देखिए विलंबित को क्या कहते हैं? तो मसीद खानी कहते हैं। ऑप्शन बी जो है मसीद खानी कहा जाता है विलंबित को। और तीव्र लय में रजा खानी जो है ये तीव्र में गाया जाता है और इसके जो बानी है वो रजा है, इसके मसीद है, इसी नाम पर ये मसीद खानी रजा खानी पड़ा है। तो आंसर हो गया बी चौवालीस का। पैंतालीस का क्वेश्चन का आंसर देखते हैं क्या होगा। पैंतालीस में कह रहा है कि तीव्रा में कितनी मात्रा ये होती है? तो तीव्रा ताल में पूछ रहा है, ताल तीव्रा में कितनी जो है आपको मात्राएं होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक, सात मात्राएं और तीन विभाग होता है तीव्रा ताल में, ये याद रखिएगा। और तीन ताली जीरो खाली का प्रयोग किया जाता है और ताली जो है इसकी पहली, चौथी और छठी मात्रा में होता है। अगला क्वेश्चन, तो इसलिए मैंने कहा है कि ताल का राग का वीडियो आपको देखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग चाहते हैं इस तरह का वीडियो तो मैं वीडियो बना करके जरूर डालूंगा। राग बिलावल किस थाट के अंतर्गत आता था? राग बिलावल जो पूछ रहा है ये बिलावल थाट के अंतर्गत आता है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है, तो इसलिए आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो राग बिलावल जो है एक जनक थाट है, बिलावल जो एक जनक थाट है और राग बिलावल जो है एक आश्रय राग है। तीन ताल में कितनी ताली होती है? यानी जिसका थाट और राग का नाम दोनों सेम होता है तो वो थाट क्या कहलाता है? ठीक है, जनक थाट। और जो राग क्या कहलाता है? आश्रय राग। तीन ताल में कितनी ताली होती है? तो आपने पढ़ा होगा तीन ताल में जो है सोलह मात्रा, चार विभाग होता है, तीन ताली और एक खाली होता था। आंसर क्या है यहाँ ताली पूछ रहा है तो ऑप्शन बी जो है इसका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सबसे अधिक लय किसकी है? तो तान में सबसे अधिक लय होता है, ऑप्शन सी जो है इसका सही हो जाएगा। उनचास में देखते हैं कौन सा तंत्री वाद्य नहीं है, यानी तार वाला वाद्य ये नहीं है यहाँ पर। तो आप देखिएगा सितार, सरोद और सुरबहार सब में तार लगा होता है, तबला में तार नहीं होता, तार से जिसे बजाया जाता है, तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा आपका ए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा सायकालीन राग नहीं है। तो यहाँ पर तीन राग जो है वो सायकालीन है और एक ही राग सायकालीन नहीं है, तो वही पूछ रहा है कि नहीं है, तो पचास का सही आंसर हो जाएगा आपका राग भैरव जो है ये दिन के प्रथम प्रहर में गाया जाता है, जबकि राग देश और राग खमाज जो है ये रात के द्वितीय प्रहर में और राग यमन जो है रात के प्रथम प्रहर में गाया जाता है। और भैरव को याद रखिएगा कि यह दिन के प्रथम प्रहर में गाया जाता है, दिन के प्रथम, इसलिए डी दिन यहाँ पर नहीं पूछ रहा, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं क्या कह रहा है, उस्ताद फैयाज खां का उपनाम क्या था? तो इसको आपको लोग पता ही होगा कि इसको आफ्ताब मौसीकी का उपाधि मिला था, लेकिन इसके अलावा भी इसका एक उपनाम था जिसमें इसको कदर पिया कहते थे। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं औड़ब संपूर्ण जाति का राग कौन सा है? औड़ब संपूर्ण यानी वही पाँच और सात वाला, तो बावन का सही आंसर हो जाएगा आपका एक राग देश जो है ये औड़ब संपूर्ण का राग है, जबकि आपका जो है ये मालकोंस और भोपाली जो ये औड़ब औड़ब जाति का राग है, जबकि भैरव जो है वो संपूर्ण संपूर्ण जाति का राग है। तो आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा बिल्कुल। वीडियो आपको पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करके जाएं, वीडियो में चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको चाहिए पीडीएफ चाहिए तो जो स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है उस पर आप संपर्क करके थोड़ा सा मामूली से मूल्य में संगीत का ही नहीं सभी सब्जेक्ट का आप आर्ट्स के सभी सब्जेक्ट का नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों। वायलिन किस श्रेणी का वाद्य है? तो वायलिन जो है यह किस श्रेणी का वाद्य है? तत् है, सुशिर है, घन है, अवनद्ध है। तो वायलिन में क्या लगा होता है? तो वायलिन में लगा होता है तार, तो इसलिए हो जाएगा तत् वाद्य यंत्र है। अगला देखते हैं किस ताल में चार ताली और दो खाली का प्रयोग किया जाता है। तो आपने पढ़ा होगा कि चौताल में जो है चार ताली और दो खाली का प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन जो है बी आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है पचपन में किस संगीत विद्वान का मूल वंश कश्मीर का था? तो यहाँ पर देखिए सारंगदेव जो हैं ये आपके यूपी के थे, अहोबल जो है दक्षिण भारत के थे और मतंग जो थे ये आपके असम थे। तो बचता कौन है? भरत, ये हो जाएगा भरत, यानी भरत मुनि जो है कश्मीर वंश के थे। आंसर ए जो है आपका बिल्कुल सही। फूंक कर बजाए जाने वाला वाद्य कौन है? यानी जिसको फूंक के बजाया जाता है। तो फूंक का वाद्य यंत्र मैंने बताया था कि बांसुरी को कहा जाता है, सहनाई को कहा जाता है, जिसको फूंक करके बजाया जाता है। निम्न में से कौन सा एक थाट का नाम है? तो थाट का नाम जो है कौन सा है? तो यहाँ पर देखिए थाट का नाम पूछ रहा है, तो थाट का नाम यहाँ हो जाएगा काफ़ी राग भी है, काफ़ी थाट भी है। केदार जो है ये थाट नहीं राग है, बिहाग भी राग है और देश भी राग है। जैसे राग देश का थाट क्या होता है? खमाज होता है, आपने पढ़ा होगा। निम्न में से किस ताल में छः मात्राएं होती है? ये क्वेश्चन मैं बार बार बताता हूँ कि आप लोग याद रखें, दारुक याद रखें, यहाँ से आपका तीन क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। दा से दादरा, दादरा में छः, क से रूपक, रूपक में सात, क से कहरवा, कहरवा में आठ। तो यहाँ पूछ रहा है छः मात्रा के, तो यहाँ पर हो जाएगा दादरा ताल। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। उनसठ में कह रहा है रविंद्रनाथ ठाकुर को नोबेल पुरस्कार किस वर्ष मिला था? रविंद्रनाथ ठाकुर को नोबेल पुरस्कार जो है ये 1913 में मिला था। कब मिला था? 1913 में। किस में मिला था? तो साहित्य के क्षेत्र में गीतांजलि नामक बुक इसने लिखा था, उसी में मिला था। अगला पंडित भातखंडे का उपनाम क्या था? तो इसको चतुर पंडित भी कहा जाता था, चतुर पंडित इसका उपनाम था। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही है। राग काफी में कौन सा, कौन से स्वर कोमल लगते हैं? तो राग काफी में जो स्वर कोमल स्वर कौन लगते हैं ये पूछा जा रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ग, यानी गंधार और निषाद इसमें कोमल लगते हैं। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। सूल ताल में कितने विभाग होते हैं? सूल ताल जो में कितने विभाग पूछा जा रहा था। सूल ताल में जो है आपका दस मात्रा और पाँच विभाग होता है। दस मात्रा पाँच विभाग याद रखिएगा, दस मात्रा पाँच विभाग यानी दस बटे पाँच लिख सकते हैं। और इसमें तीन ताली और दो खाली का प्रयोग किया जाता है, ये भी याद रखिएगा सूल ताल में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग मालकौंस में वर्जित स्वर कौन सा है? वर्जित स्वर यानी जो स्वर, स्वर जो है मना होता है। ये सारे चीज़ का परिभाषा आपको पीडीएफ में उपलब्ध है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा तिरसठ का सी, यानी ऋषभ और पंचम यानी रे प, ये जो है वर्जित है किसमें? राग मालकौंस में।
अगला देखते हैं, राग भैरव में कौन सा स्वर कोमल लगता है? कोमल स्वर आ गया, विकृत स्वर का एक प्रकार है, विकृत स्वर पाँच है, चार कोमल स्वर हैं। तो इसमें कह रहा है कि कौन लगता है, तो रे और ध जो है कोमल लगता है। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल सही है। पैंसठ में देखते हैं, मधुर ध्वनि को क्या कहते हैं? तो संगीत में मधुर कर्णप्रिय यानी कान को प्रिय लगने वाले मधुर ध्वनि को नाद कहा जाता है। नाद के आपने पढ़ा होगा दो प्रकार, आहत नाद अनाहत नाद होता है। तो आंसर सी बिल्कुल सही है। छियासठ में राग बिलावल का वादी स्वर क्या है? तो वादी स्वर पूछ रहा है यानी कप्तान को पूछ रहा है, तो सही आंसर हो जाएगा ध यानी, ठीक है, ध जो है यानी ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन में क्या है, गरबा या गरबा किस राज्य का नृत्य है? तो गरबा जो है ये गुजरात का नृत्य है। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही है। अड़सठ नंबर क्वेश्चन में देखते हैं, गीत के प्रथम भाग को क्या कहते हैं? तो गीत के प्रथम भाग को कहा जाता है आपका, ठीक है, यहाँ पर ये क्वेश्चन भी जो है मुखड़ा कहा जाता है। गीत के प्रथम भाग को मुखड़ा कहा जाता है और द्वितीय भाग को जो कहा जाता है वो कहा जाता है अंतरा। द्वितीय भाग को अंतरा कहा जाता है। ये बात भी आप लोग याद रखिएगा, प्रथम भाग मुखड़ा, द्वितीय भाग अंतरा। तो यहाँ ऑप्शन में कोई नहीं है, आप लोग इसका कमेंट करके आंसर बताएं क्या होना चाहिए। राग खमाज का संवादी स्वर यानी उपकप्तान कौन होता है? तो राग खमाज का संवादी स्वर होता है नी निषाद, जबकि इसका वादी स्वर ग होता है गंधार। तो आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा आपका। सत्तर नंबर या, यानी लास्ट क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव का, उस्ताद जाकिर हुसैन को कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो वाद्य यंत्र बजाने की बात की जाए तो ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, इसलिए मैं उम्मीद करूंगा कि इसका आंसर आप लोग दें। मैं लेकिन इसको आ-, आसान कर देता हूं कि बी डी में से कोई आंसर होगा, और इसका अगर आप कमेंट करके सत्तर नंबर का आंसर देते हैं तो इससे पता चलेगा कि आपने वीडियो पूरा देखा है। अगर आपको इसी तरह का और वीडियो चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। नोट्स चाहिए म्यूजिक का या आर्ट्स के किसी और सब्जेक्ट का, जैसे होम साइंस का, सोशोलॉजी का, साइकोलॉजी का, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटिकल, ठीक है, उर्दू, इंग्लिश, हिंदी, तो आप जो स्क्रीन में नंबर है उस पर आप संपर्क कर सकते हैं और वहाँ से व्हाट्सअप करके आप वो व्हाट्सअप कीजिएगा, कॉल नहीं कीजिएगा प्लीज़, व्हाट्सअप करके आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।